ठीक है, अब देखिएगा कि इसमें क्या है भाई, ए एंड बी हैं जो कि दो सेट हैं, और such that number of A set में थ्री है और बी के अंदर टू है। इफ एक्स, इसके क्या दिए हुए हैं, ऑर्डर्ड पेयर दिए हुए हैं, ठीक है, are in A cross B, finding A and B where X Y and Z are distinct. तो यहाँ से क्या करना अपने को फाइंड करना भी ए और बी, ठीक है। इसके अंदर हमें क्या दिया हुआ है, एक तो ए और बी का क्या दिया हुआ है, Cartesian Product दिया हुआ है। तो पहले वो लिखते हैं यहाँ पे। तो पहले दिया हुआ क्या है भाई, ए क्रॉस बी है, वो क्या है आपका यहाँ पे ये है भाई एक्स ये है, और यहाँ से वाई है वो क्या है, टू है, और यहाँ पे जेड क्या है, वन है। ये आपको यहाँ से दिया हुआ है, ए क्रॉस बी है। अब हमें क्या देखना है, एक हमें ये भी दिया हुआ कि ए के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने भाई, थ्री है, और जो किसके अंदर, और बी के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने भाई, टू है। यहाँ तक क्लियर है। अब क्या करने वाले हैं, अब यहाँ से हम देखने वाले हैं कि भाई ए क्या होगा और बी क्या होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं भाई, ए बी का मतलब समझते हैं भाई क्या होता है, और फाइंड आउट हमें क्या करना है भाई, यहाँ पे फाइंड आउट करना है भाई ए क्या होता है, बी क्या होता है, ठीक है। ये तो अब यहाँ से ए और बी को फाइंड आउट करना है। तो यहाँ से फर्स्टली तो क्या करेंगे, वी नो दैट भाई ए क्रॉस बी का मतलब क्या होता है, ये क्या है भाई, यहाँ पे ए बी आएगा such that A belonging to A set है एंड जो बी सेट है वो बिलोंग करता है बी सेट में से। यहाँ तक क्लियर आपको, आई होप तो क्लियर है। तो चलिएगा अब आगे चलते हैं, क्या है तो इसमें हमें क्या करना होगा भाई कि भाई ये जानते भाई ए किसके लिए स्टैंड होता है, फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ सेट्स के लिए, यानी ए तो स्टैंड होता है फर्स्ट कंपोनेंट के लिए, बी स्टैंड होता है किसके लिए, सेकंड कंपोनेंट्स के लिए, ठीक है। फिर ए सेट बी सेट आता है, वो देखते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या जानते हैं भाई, जो ए होता है वो ए क्या होता है, A is first component in किसमें, ऑर्डर्ड पेयर के अंदर, ठीक है। और जो बी होता है वो बी क्या होता है, B is second component in A B, जो ऑर्डर्ड पेयर होगा उसके अंदर, ठीक है। अब, अब अपने को देखना भाई ए क्या होता है, ए सेट कौन सा होता है, ए होता है वो set of the all first components होता है। तो यहाँ से जो ए सेट है ना, ये A set is all first components ठीक है, इन किसके अंदर फर्स्ट कंपोनेंट कौन कौन से भाई, यहाँ से देखेंगे तो all in A cross B, वो क्या है यहाँ पे भाई ए क्रॉस बी में देखेंगे भाई फर्स्ट कंपोनेंट ये यहाँ से यहाँ से, और इन्होंने बोला भी है देखो कि नंबर ऑफ ए में कितने एलिमेंट है भाई, एक है, तो यहाँ से इसका मतलब इसके नंबर ऑफ एलिमेंट तीन तो यही मिल गए भाई, यहाँ से ही इतना ज़्यादा दूर जाना ही नहीं पड़ा। इसका मतलब यहाँ से तो अपने पास एक्स वाई जेड आया। और दूसरा क्या है भाई, बी है, वो क्या है कि बी है वो इक्वल है set is all second components, ठीक है, second components, second component in A cross B, ठीक है, वो क्या आएगा आपका, यहाँ से देखिए वन और टू ये कि हमें टू ये एलिमेंट चाहिए और टू वन और टू दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं। इस प्रकार से अपने पास देखिएगा कि ए और बी दोनों आ जाते हैं, ठीक है, यानी इस तरीके का तीसरा क्वेश्चन है ये अपने इस एक्सरसाइज में।